सोचिए वो मंजर कैसा होगा जब एनाकोंडा आपके सामने आ जाए, जब खतरनाक अजगर आपको जकड़ ले। अजगर और एनाकोंडा का नाम सुनते ही होश फाख्ता हो जाते हैं। लेकिन आज आपको ले चलेंगे दक्षिण अफ्रीका, जहां news nation रिपोर्टर का जानलेवा जानवरों से सामना हुआ। देखिए ये exclusive report।
Crocodile and reptile park में आपका सामना अगर ख़तरनाक मगर से होगा तो साथ ही साथ आपको दूसरे अलग ख़तरनाक पाइथन स्नेक्स भी देखने को मिलेंगे। और ऐसे ही एक बर्मीज़ पाइथन के साथ इस वक्त हम हैं। और आपको बता दूं कि ये बर्मीज़ पाइथन जो है ये लगभग पंद्रह किलो का है और अभी ये बेबी पाइथन है, ये अभी छोटा है। बर्मीज़ पाइथन ये बहुत छोटा है और ये बार बार जो जीभ निकाल रहा है वो सिर्फ सेंस करने के लिए निकाल रहा है कि इसके आसपास क्या है वो महसूस कर सके, क्योंकि इसके सेंसिंग ग्लैंड जो हैं वो जीभ पर होते हैं, जीभ से ये सेंस करता है। और यहाँ पर इसके अंदर कोई जहर नहीं होता है, ये भी बता दूँ, पाइथन जो है उनके अंदर जहर नहीं होता है, वो अपने शिकार को जकड़ कर, स्क्वीज़ करके, उसको, उसको चोक करके, सफोकेट करके मारते हैं। और आ, मुझे आ, थोड़ा डर लग रहा है, ये मुझे तो नहीं जकड़ेगा ना?
And
Okay, can you just, okay okay, the please keep the face, कम से कम इसका ओके।
there we go. Yeah, I'll keep the face. It's fine.
uh, ये अपने आप में अच्छा अनुभव है, लेकिन काफ़ी डरावना है और पंद्रह किलो का एल्विस काफ़ी भारी है। और यहाँ पर जिस तरह से इसके ट्रेनर बता रहे हैं कि इसको ट्रेन किया गया है, मतलब ये बचपन से ही इंसानों के टच में रहा है, तो बहुत ज़्यादा ये उन्हें जकड़ता नहीं है, तंग नहीं करता है। और इसमें जहर तो है नहीं, सिर्फ ये आपको जकड़ के ही मार सकता है, तो वो फ़िलहाल ये काम नहीं करता है क्योंकि इंसानों के टच में हमेशा से रहा है। तो ये बर्मीज़ पाइथन है और बर्मीज़ पाइथन जो है उनको कहा जाता है कि इनकी जो लंबाई है ये तो फ़िलहाल अभी साढ़े तीन मीटर का है, लेकिन ये आठ मीटर तक भी जा सकती है। और इंडोनेशियन पाइथन जो होते हैं वो सबसे लंबे होते हैं, इंडोनेशियन पाइथन, और वो ग्यारह मीटर तक जा सकते हैं। और आप देखिए ये किसी पेड़ की तरह से मुझे समझकर ये लगातार अपनी ग्रिप को और ज़्यादा मजबूत करता जा रहा है। आ, आ, अच्छा लग रहा है, आ, अपने आप में बेहतरीन अनुभव है, लेकिन डरावना भी है। जैसे जैसे ये अपनी ग्रिप बना रहा है मुझे डर लग रहा है, क्योंकि पाइथन कहा जाता है कि इनमें जहर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने प्रे को स्क्वीज़ करके जो है उसकी जान निकालते हैं और उसको जकड़ लेते हैं। फिलहाल इसने मेरा हाथ जकड़ लिया है, बस गर्दन ना जकड़े। पूरा अपनी जो साइज़ होती है पाइथन की उससे तीन गुना ज़्यादा लंबी चीज़ जो है वो स्वलो कर सकता है, नहीं उसे निगल सकता है। पहले उसको वो गर्दन से पकड़ता है, उसका सांस आना बंद हो जाए, ये काम करता है, उसको चोक करता है। जब ब्लड सर्कुलेशन दिमाग तक जाना बंद हो जाता है, सांस बंद हो जाता है, जब सांस घुट जाता है तो उसके बाद ये आप देखिए इतने छोटे से मुँह से कैसे अपने से तीन गुना बड़ी चीज़ को पूरा निगल लेगा और निगलने के बाद बाहर निकालेगा और फिर आराम से खाएगा। तो ये इसका तरीका होता है अपना खाना खाने का। जहर इसमें बिल्कुल नहीं होता है। तो अगली बार जब आप इस तरह के किसी पाइथन से मिलें तो ध्यान रखिएगा, सिर्फ जकड़ कर मार सकता है, डस नहीं सकता है। ये जानकारी आज हम आपको दे रहे हैं। ये फिलहाल बर्मीज़ पाइथन है। आमतौर पे ये ऑलिव ग्रीन और ब्राउन कलर में मिलते हैं, लेकिन ये इसको डिसऑर्डर है, जिस तरह से आ, इसको ये डिसऑर्डर है, जेनेटिकल डिसऑर्डर। लेकिन अब क्योंकि लेदर इंडस्ट्री में इस तरह का लेदर जो है काफ़ी पॉपुलर है, तो जानबूझकर इस तरह के जो पाइथन है उनकी भी ब्रीडिंग की जा रही है। तो दक्षिण अफ्रीका के इस क्रोकोडाइल पार्क में मकसद होता है कि रेप्टाइल्स, क्रोकोडाइल्स के बारे में और ज़्यादा करीब से, पाइथन्स, एनाकोंडास के बारे में करीब से लोगों को बताया जाए। तो यहाँ पर छोटे, oh it peed.
Yeah, it's a baby. He's, he's allowed to pee. Um, it usually does happen every now and again.
Okay.
They do urinate, and sometimes they, is, they are small animals and they do get stressed out, and especially today it was quite busy.
Okay. Okay. Okay.
So what we do with these guys, we only handle them until they get a bit stressed out, and then we swap them around, and then we stop handling them completely. So for this guy now, I think this is his limit.
तो ये छोटा Crocodile है, आप देख रहे हैं। और how old he is?
He, this baby over here is only 3 months old now, so he's still nice and young, yes.
So कोशिश होती है यहाँ पर कि इतने छोटे क्रोकोडाइल को, can I hold him?
Yes, you're more than welcome to. And just put him like this, and then put your thumb on the back over there for me.
Okay. Okay. Ow! Oh, no, I am scared.
It's fine. Let's, yeah, let's put him like this, and just put your thumb on the back over here for me.
It's fine. You sure? Yeah?
Okay, and then I'll just hold the tail there, because generally you need to use both hands to support the body and the tail.
Okay. Okay. So आपने देखा कि यहाँ पर क्रोकोडाइल आप इनके छोटे बच्चे जो हैं उनको पकड़ सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं उनके बारे में, तो ताकि आप जो है प्रकृति के इनके थोड़ा और करीब जा सकें।
So.
ये अभी तीन महीने का है, तो अंदाज़ा लगाइए जब ये सात साल के होते हैं और जब बड़े भयानक हो जाते हैं तो कैसे दिखते हैं। अभी तो ये छोटी छिपकली जैसा दिख रहा है, लेकिन अपने आप में अच्छा अनुभव रहता है कि जब यहाँ पर टूरिस्ट पहुँचते हैं, बच्चे पहुँचते हैं, तो इन्हें बचपन से देख सकते हैं, समझ सकते हैं, और ये यकीनन काफ़ी करीब ले जाने में इनके मददगार साबित होता है। तो आप देख रहे हैं किस तरह से यहाँ पर कोशिश यही की जाती है कि तमाम जो रेप्टाइल्स हैं उनके साथ थोड़ा और करीब संबंध जो हैं वो बनाए जा सकें लोगों को। और दक्षिण अफ्रीका में क्योंकि आप कुछ रेप्टाइल्स को अपने पालतू के तौर पर रख सकते हैं, तो यहाँ बहुत सारे लोग जो हैं इसे अपने शौक़ के तौर पर अपने घर में, जैसे आप डॉग को बतौर पेट रखते हैं, कैट को बतौर पेट रखते हैं, तो यहाँ पर जो है इस तरह के रेप्टाइल्स भी, ओके, शायद उसको पसंद नहीं आ रहा है मेरे साथ बहुत ज़्यादा देर तक रहना, he wants to be in his arms. <laughs> Okay, तो आप इनके साथ रह सकते हैं ताकि आप जो है ना और करीब से आ, समझ सकें। तो यहाँ पर भी कोशिश यही होती है कि जो यहाँ पहुँचने वाले टूरिस्ट हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको इनके थोड़ा और करीब ले जाया जा सके। रेप्टाइल पार्क में आपको पाइथन मिलेंगे, आपको स्नेक्स मिलेंगे और आपको एनाकोंडा भी मिलेगा। ये मेरे साथ येलो एनाकोंडा है। एनाकोंडा आपने मूवी में देखा होगा और वो काफ़ी खतरनाक होता है, लेकिन यहाँ पर मुझे बताया गया है कि ये पेट एनाकोंडा है। तो आप देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर ये जो है ये एनाकोंडा है, येलो का एनाकोंडा जो है ये तीन आ, आ, से चार मीटर तक रहते हैं, लेकिन जो बड़े एनाकोंडा होते हैं, जो ग्रीन एनाकोंडा होते हैं, वो अब कम पाए जाते हैं, लेकिन वो उनकी लंबाई जो है वो छः से आठ मीटर तक भी जा सकती है। और आ, आपको बता दें कि एनाकोंडा आपको देखने में ज़रूर पाइथन जैसा लग रहा है, लेकिन पाइथन से अलग होता है। ये आ, सीधा बर्थ देता है एनाकोंडा, यानी बच्चे देता है और वो अंडे देता है। और यकीन मानिए इसकी ग्रिप जो है बहुत स्ट्रांग है। ये इसने अभी सिर्फ मेरे गर्दन पे अपनी ग्रिप बनानी शुरू की है और काफ़ी स्ट्रांग है।
Very, very strong.
जहाँ जहाँ ये अपना ग्रिप बनाता है बेहद तेज़ आपको महसूस होगा। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब इसे किसी को चोक करना होता है तो किस तरह से ये गर्दन के सहारे यूं ही चोक कर देता है और उसके बाद स्वॉलो करता है और फिर आराम से बैठकर बाद में अपना खाना खाता है। और जब अगर पुरुष होगा तो उसके यहाँ पर एक पंजा जो है, एक नाखून जो है वो इस तरह से निकला रहेगा। महिला में आपको जो मादा जो होगी, नर में वो निकला रहेगा पंजा, मादा के अंदर आपको वो जो नाखून है, वो जो पौ है, वो जो है नज़र नहीं आता है, वो अंदर घुसा रहता है। और मादा जो होती है वो उसका शरीर जो है वो ज़्यादा मोटा होगा, लंबा होगा, पूंछ पतली होगी, जबकि जो नर होता है किसी भी सांप में, किसी भी पाइथन या एनाकोंडा में, उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है पूंछ पर होते हैं, तो इसीलिए जो टेल होती है वो नर की लंबी होती है। यही दो पहचान होती हैं किसी स्नाक, स्नेक, पाइथन या फिर एनाकोंडा में डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि वो नर है या फिर मादा है। और आपको एक और दिलचस्प बात बता दूं कि जब मेटिंग होती है, नर या नर मादा की जब मेटिंग होती है सांपों की, एनाकोंडा की, तो मादा की ये इच्छा शक्ति पर निर्भर करता है कि वो कब गर्भवती होना चाहती है, कब वो प्रेग्नेंट होना चाहती है। मेटिंग हो सकती है लेकिन उसके बाद भी वो काफ़ी लंबे अरसे तक अपने अंदर स्पर्म जो है वो होल्ड कर सकती है और अपने मन मुताबिक वो तय करती है कि कब उसे प्रेग्नेंट होना है, प्रेग्नेंट होने के लिए कौन सी वक्त जो है वो मुफीद है। मेटिंग कभी भी हो सकती है लेकिन मादा ये खुद ब खुद तय करेगी कि उसे कब प्रेग्नेंट होना।